अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ NadiyaTanvir और आप देख रहे हैं all about baking by NadiyaTanvir। तो जनाब आज मैं आपको ईद केक्स की तैयारी दिखा रही हूँ। मैंने बनाने हैं काफ़ी सारे केक्स अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैंने कहा चले आपको छः pound cake की recipe तो मैं आपको सिखा दूँ ना। vanilla स्पॉन्ज की एग्जैक्ट professional recipe है। तो जनाब नज़र रखनी है मेरे हाथों पे, मुझे सुनते जाना है। ये मैं लूँगी तकरीबन बारह अंडे, ठीक है, बारह अंडे मैं लूँगी और इसके अंदर हम डालेंगे चीनी, कितनी डालेंगे, 360 ग्राम। मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी, आपने परेशान नहीं होना, ठीक है। तो जनाब आज था जुम्मतुल विदा, बड़ी जल्दी रमज़ान का महीना गुजर गया, पता ही नहीं चला कि कैसे ही वक्त गुजरा। बड़े ही अच्छे और ठंडे रोज़े थे, ज़रा भी प्यास का या भूख का एहसास नहीं हुआ। अल्लाह हम ताला हम सब पे रहमत बरकत नाजिल फ़रमाए, आमीन। और आप लोग मुझे बताइएगा आप लोगों के रोज़े कैसे गए और कितनी तैयारी हो गई। अब तो खैर ईद की सबकी ही तैयारियां मुकम्मल हो गई होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला खैरियत की ईद आए हर तरफ, आमीन। अच्छा जनाब ये देखिए vanilla essence है, vanilla essence डालना है तकरीबन थ्री टीस्पून आपने डालना है अच्छे से, क्योंकि vanilla Cake है, मैंने ये बनाने हैं vanilla लोटस कैरमल, ठीक है। तो इसमें हमने vanilla essence ज़्यादा डालना है, ठीक है। और उसके बाद जो है आप साथ साथ देखते रहना प्रोसेस जो मैं करती हूँ। अच्छा ज़रूरी नहीं कि स्टैंड मिक्सर में ही बने, आप स्टैंड मिक्सर के बगैर हैंड बीटर से भी बना सकते हो। मैं बनाती रही हूँ पाँच पाँच pound cake, मतलब मैंने बारह बारह अंडों का बैटर खुद हाथ से बीटर से बनाया है, हैंड बीटर से बन जाता है। ये तो ज़रा काम आसान हो जाता है ना कि आप इसे चला के कुछ और करते रहते हो। तो जनाब ये होता है। अच्छा जी, मुझे ना अफनान फ़ातिमा है बांग्लादेश से, उनका इतना प्यारा मुझे मैसेज आया, Afnan thank you so much. उन्होंने कहा मेरा दिल करता है कि मैं पाकिस्तान आऊँ, आपसे मिलूँ। मोस्ट welcome Afnan, जब दिल करे सौ दफ़ा आप आएँ। और जनाब इसके अलावा सबा हैं इस्लामाबाद से, इन्होंने <laughs> मुझे कहा कि आपने कड़े क्यों नहीं पहने। हाय सबा, अच्छा चलो जनाब आज मैंने पहन लिए। अवैस ख़ान का बहुत प्यारा मैसेज था। समियास किचन जो है गुजरात से, इनका बहुत ही नहीं, समियास किचन का बहुत प्यारा मैसेज था, thank you so much Samiya. और हलीमा मलिक है हमारी गुजरात से, ये भी हमारी गुजरात से हैं, जैसे हमारी शजरत है नौशहरा से, ये गुजरात से हैं। गुजरात से एक और हमारी कल आई थी मेंबर, उनका नाम मुझे भूल गया, वो भी गुजरात से ही थी, ठीक है। अच्छा जी, एच एफ किचन है, इनका बहुत प्यारा मैसेज था। नाहीद अख्तर का बहुत प्यारा मैसेज था। यास्मीन खान का बहुत प्यारा मैसेज था एज़ ऑलवेज। अब ये देखिए जनाब, हमने उधर जो है अंडे हमारे बीट हो रहे हैं। अब ये देखिए baking powder मैं डालूंगी, इसमें थ्री टीस्पून baking powder डालूंगी, ठीक है। अब ये देखो आप कि ना आ, ये जो मैदा था ये 400 ग्राम मैदा था, समझो आप पर एग जो है ना फोर फोर्टी ग्राम आप मैदा ले लो, एक अंडे के लिए 40 ग्राम मैदा जाएगा, ठीक है। अब ये देखो इसको हमने मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से।
ताकि ये जो है baking powder कहीं नीचे ना बैठ जाए। आराम से बस आपने काम करते जाना है। और ये हैंड भी, ये जो स्टैंड मिक्सर होता है ना, इससे ज़रा आसानी हो जाती है कि आप अपना काम करते रहते हो, वरना एक बंदा बाउंड हो जाता है कि बस बीटर पकड़ के खड़े रहो। अच्छा जी, मारिया अफरोज़ का बहुत प्यारा मैसेज था, मदीहा अदील का, शान निहाल का, कुसुम लता हमेशा ही कहती है कि नादिया आप एगलेस क्यों नहीं बनाती, सोने एगलेस बनाना। थोड़ा सा इसलिए भी होता है कि मेरे ज़्यादातर केक्स ऑर्डर होते ही एग वाले हैं ना, एगलेस होते नहीं हैं, इस वजह से वो ज़रा मैं कम बनाती हूँ, क्योंकि यहाँ पाकिस्तान में ना लोग कम खाते हैं एगलेस, ये रीज़न है। अच्छा जनाब, ये देखिए वेजिटेबल ऑयल है, आम हांडी में डालने वाला ऑयल 240 ग्राम हमने लिया है। ये ऑयल बेस्ड स्पॉन्ज मैं बना रही हूँ, मैं बनाती ही फॉन्डेंट हो, क्रीम केक हो, मैं ऑयल बेस बनाती हूँ। अच्छा, अगर मैंने फॉन्डेंट केक बनाने होते हैं ना, ये वाले फॉन्डेंट से कवर करने होते हैं, मैंने ऑयल और ज़्यादा डालना था स्टेबिलिटी के लिए। अब ये देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके किस तरह से मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ। आपने बीटर को थोड़ा सा करना है स्लो और आपने ऑयल इस तरह से डालना है हल्के हाथ से, यकदम नहीं डालना वरना आपके अंडे बैठ जाएंगे, इनका फ्लफ़ीपन ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, ज़ेब यासिर का बहुत प्यारा मैसेज था, सोनिया मलिक का बहुत प्यारा मैसेज था, सादिया अदील का बहुत प्यारा मैसेज था। इसके बाद सुख सर्च टीपू का बहुत प्यारा था, मुबीना शहजादी का, और ये हाँ हाँ जी हाँ जी मरियम फ्रॉम गुजरात, मरियम भी हमारी गुजरात से है, जैसे हलीमा मलिक हमारी गुजरात से है। ईमान का बहुत प्यारा मैसेज था, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद है जी समीनाज, समीनाज ये नाम लिखा हुआ था समीनाज का, बहुत प्यारा मैसेज था इनका भी। अरूज अरूज रफ़ीक का बहुत प्यारा मैसेज था। के आर केक्स का, इन्होंने इतनी प्यारी ब्राउनीज़ बनाई, के आर के आर केक्स ने मुझे इंस्टाग्राम पे भेजा, बहुत औसम थी आपकी ब्राउनीज़ माशाल्लाह। अच्छा, मारिया याशीर, इनका भी बहुत प्यारा मैसेज था, ये अपनी बेटी के साथ देखती है मेरी video, thank you so much, बेटी को प्यार। अच्छा ये देखिए जनाब, हमारा बैटर हमने रेडी कर लिया। अब इसमें मैं डालूंगी मैदा। ये हमारे हैं जी सेवन इंच के चार पैन हैं, ठीक है, सेवन इंच के तकरीबन चार पैन है, नहीं पाँच है, सॉरी पाँच पैन है। इसको हम एक साथ ही बेक करेंगे, ठीक है। मैंने अलग अलग, मैं वैसे चाहती तो मैं तीन पैन्स में भी बेक कर सकती थी, लेकिन क्या होता है वो केक ज़्यादा फूलते नहीं हैं, उनकी लेयर्स छोटी छोटी बनती हैं। आप जब थोड़ा सा अलग अलग पैन्स में बेक करते हो तो आपका केक हाइट में भी अच्छा आता है और विड्थ में भी अच्छा आता है, क्योंकि उसे बेक होने में स्पेस मिलती है ना। अब ये देखिए, मैं ना ये जो बीटर वाली रॉड होती है ना, मैं इसी से मिक्स कर लेती हूँ, क्योंकि मुश्किल हो जाता है स्पैचुला से ना, अच्छा मिक्स नहीं होता। आपने हमेशा छान के मैदा डालना है इसके अंदर। अच्छा जी, हमारी फौजिया शुएब के बहुत प्यारे मैसेजेस होते हैं, हमेशा ही बहुत अच्छे मैसेजेस करती हैं। ऑटिज़म वाइब के नाम से इनका इंस्टा आईडी है। इनका बेटा है हमाद बिन शुएब, बहुत प्यारा बेटा है हमारा। अल्लाह ताला हमाद को बहुत सेहत ज़िंदगी दे, बहुत बहादुर है फौजिया शुएब, इतना प्यारा बेबी अल्लाह ने उनको दिया है। अल्लाह ताला सेहत ज़िंदगी वाली आ, उनकी ज़िंदगी हो, सेहत के साथ हो और खुशियों के साथ हो, आमीन। फौजिया बहुत प्यार बेटे को, ठीक है। अच्छा जनाब, ये देखिए हमारा ना बैटर हो गया जनाब रेडी, ठीक है। और अब इसके बाद हम इसके डिवाइड करेंगे हर पैन में, सेवन इंच के हर पैन में थ्री टेन यानी कि तीन सौ दस ग्राम बैटर मैं हर पैन में डालूँगी, ठीक है। अब ये देखो, ये मैं कप्स मेजरमेंट नहीं बता सकती, ये professional recipe है, अब मैं इसको कप्स में नहीं बता सकती क्योंकि वो बिल्कुल बेड़ा गर्क होता है कप में। अच्छा जी, अब ये देखिए मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ, साथ में मेरे बेटे ने मैं थोड़ी सी हेल्प करा दी। मैंने कहा ज़रा पैन उठा के रख दो, क्योंकि वो फिर ना आपका एक रिदम ख़त्म हो जाता है कि आप ये उठाओ फिर रखो, तो ये थोड़ा सा वज़नी भी हो जाता है। माशाल्लाह ये मेरा जो बाउल है ये सिक्स पॉइंट फाइव लीटर है, अच्छा वज़नी बाउल है, बड़ा है, लेकिन आपको पता पकड़ो फिर रखो, फिर ये था कि बेटे ने मैं थोड़ी सी हेल्प करवा दी। तो जनाब हमने कर ली थी किंजा की सारी शॉपिंग, उसके जो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं बच्चों की, वो उन बच्चों को हो गई है जी स्कूल से छुट्टियाँ, अब जाएंगे बच्चे फिफ्टींथ से, तो अब ये आएगा मज़ा, क्योंकि रोज़ों में बड़ी ज़्यादा ही आ, मैंने तो आप यकीन माने पूरी पूरी रात ही मैं जागती रही हूँ, क्योंकि सहरी का टाइम शुरू हो जाता था तीन बजे के बाद से, फिर रोज़ा बंद होता था साढ़े चार पौने पाँच के करीब। उसके बाद जनाब फिर बच्चों का स्कूल वैन आ जाती थी साढ़े छः बजे, बच्चों को उठाना है मैंने पौने छः, और उसके बाद फिर वैसे ही सहरी खा के बच्चे सोए तो बहुत नींद का भी हो गया था। लेकिन चलो अब दो तीन रोज़े ज़रा सुकून से गुजर जाएंगे इंशाअल्लाह, आखिरी रोज़े हैं। अब दुआ करिएगा आने वाले साल बहुत बरकतों वाले हों, कि हम सब खुशियों के साथ अगले साल के रोज़े रखें, क्योंकि ये तो बड़ी ही एक सादत होती है कि हर साल रमज़ान आए और हम लोग रोज़े रखते हैं। कितने ही अपने प्यारे हमसे बिछड़ जाते हैं इन दिनों में, तो बस अल्लाह ताला हर तरफ खैर खैरियत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अब ये देखिए जनाब हमने इसे बेक करने रख दिया, लोअर रॉड मैंने ऑन की है और ये सेवन इंच के पाँचों पैन हैं और इसको हमने वन एटी पे बेक करना है ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट तक, जब तक कि ये आपकी स्टिक क्लीन बाहर ना आए। ये मेरी आ गई थी स्टिक क्लीन बाहर। अच्छा, मैंने फ़ौरन से नहीं निकाल लिए थे इनको, फ़ौरन से कभी भी कोई चीज़ ओवन में से नहीं निकालते, वो क्या होता है कि वो बैठ जाती है, ख़राब हो जाती है, ठीक है। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। तो जनाब ये देखें कितना खूबसूरत कलर आया। आप देखो मैंने इसमें कोई आर्टिफिशियल कलर डाला था, मैंने कुछ नहीं डाला था, ये कलर ख़ुद ब खुद गोल्डन ब्राउन आया, सिर्फ लोअर रॉड पे मैंने बेक किए हैं तो इतना प्यारा कलर आ गया है। आप स्पॉन्ज का कलर भी देख लो कि वो कितना खूबसूरत है। अच्छा, मैंने ना ये देखें छः पॉइंट बारह, मैंने छः पॉइंट का ये वाला केक बनाया, ठीक है, छः मैंने और बनाए, मतलब आप समझो कि मैंने बीस पॉइंट के केक बनाने हैं। तो ये बैच मैंने तीन दफ़ा बेक करना है, एक दफ़ा आपके सामने कर लिया है बारह बारह अंडों का, फिर मैं दोबारा से अफ्तारी के बाद करूँगी, अभी अफ्तारी से पहले मैंने बेक किया था, ठीक है। तो इंशाल्लाह कल हम इनकी करेंगे असेंबलिंग, परसों हम बनाएंगे ईद के केक्स, तीन चार हैं आपके सामने ही बनाऊँगी ऑब्वियसली। डिज़ाइन तो कोई समझ ही नहीं आ रहा, क्लाइंट ने मेरे पे छोड़ा, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या बनाऊँ।
तो अब सोचूंगी, सर्च करूँगी, कोई अच्छे से डिज़ाइन होंगे तो वो फिर मैं इंशाल्लाह बनाऊँगी और फिर आप लोग मेरे साथ ही होंगे। उसके बाद मंडे का एक केक है, फिर ट्यूसडे वेंसडे को मैं तो शटर डाउन हो जाएगा हमारी आ, मतलब शॉप का, शफा किन केक्स का। फिर हम ईद के बाद काम करेंगे। लेकिन मेरे ईद के दौरान दो तीन ऑर्डर्स हैं जो कि मेरी प्यारी, बहुत प्यारी मेरी रेगुलर क्लाइंट्स हैं, उनको मैं मना नहीं कर सकती क्योंकि ज़ाहिर है अब बच्चों की सालगिरह सालों से उन्हीं दिनों में आ रही है, अब रोज़े उस तक आ गए हैं, ईद आ गई है, तो उसमें हम तो उनका तो कुछ नहीं है ना, तो वो मैंने कमिटमेंट है वो इंशाल्लाह वो भी फिर हम सीखेंगे। और मैं वैसे रोज़ ईद के केक्स ना उनतीसवें रोज़े के बाद मैं नहीं लेती ऑर्डर, क्योंकि भाई बहुत मुश्किल हो गई थी। एक दफ़ा मैंने ईद पे पंद्रह केक के ऑर्डर ले लिए थे और जो मुझे डांट भी पड़ी थी तनवीर से, और बच्चों को मैं टाइम भी नहीं दे पाई थी। तो उसके बाद तो मैंने तौबा कर ली कि बस चार पाँच ही बना लो, बहुत है, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बहुत एफर्ट हो जाती है। तो जनाब ये तो मैंने आपसे शेयर किया अथेंटिक Recipe, आप इसका कलर देख लो। अच्छा जी, अब ये देखो <clears throat> मैंने ये किस तरह से तीन पॉइंट में बनाऊंगी। दो दो स्पंचेस हो गए हमारे, इनको कट करूँगी, चार लेयर हो गए, ठीक है, चार लेयर हो जाएंगे। और जो एक लेयर हमारी बाकी बच गई ना, ये पीछे वाली जो मैंने इसके ऊपर मोल्ड के ऊपर रखी हुई है, इसको सेंटर से कट करूँगी तो हमारी हर केक की पांच लेयर्स हो जाएंगी। तीन पॉइंट के केक की हमारी सेवन इंच की पांच लेयर्स हो जाएंगी, क्योंकि इसके अंदर हमने लोटस कैरमल फिल करना है होममेड। तो जनाब ज़बरदस्त हमारा केक बन जाएगा, हाइट भी अच्छी आ जाएगी, विड्थ भी अच्छी आ जाएगी। vanilla का वैसे भी वज़न इतना ज़्यादा नहीं होता जितना चॉकलेट फज का होता है। ठीक हो गया जनाब। तो जनाब ये थी आज की Recipe, आपने मुझे बताना है, आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, पेंसिल कॉपी लेके रख लीजिएगा। आपको जब कभी ज़रूरत हो, आपको ज़्यादा ऑर्डर आए, आपको मुश्किल हो जाती है ना मेजरमेंट्स करने की कि क्या करें, तो आप इस तरह से अपनी Recipe को कर सकते हो। इसी तरह आप चॉकलेट केक भी बना सकते हो, ठीक है। ये नॉर्मल मॉइस्ट चॉकलेट केक हो जाएगा, या moist vanilla cake हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, ये फज नहीं है क्योंकि इसके अंदर ऑयल नहीं, दूध नहीं गया, ये फज नहीं है, ठीक है जनाब। चलिए जनाब, मुझे दीजिएगा इजाज़त, दुआओं में याद रखिएगा। बहुत प्यारे दिन हैं, बहुत प्यारी रातें हैं। दुआओं के लिए आपने मुझे ख़ास तौर पे दुआओं पे याद रखना है। अल्लाह ताला हर तरफ खैर खैरियत अमन अमान रखे, हम सब की इबादतें कबूल फरमाए। आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफिज़।